नवस्कार आप देखरें नियूस शक्र मैं अभिसार शर्मा वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच क्योंकि खबरों की इनी गहराईयों में छिपा है राजनीती का असली खेल नियूस शक्र खबर की गहराईयों को टटोलता क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कंगना रनावत को दिल से माफ कर पाएंगे कंगना रनावत ने हमारे किसानों को अपमानित करने वाला बयान दिया था उन्होंने ये कहा था कि जहां किसान आंदोलन हो रहा था वहां लाशे गिर रही थी बलातकार हो रहे थे नतीजा ये हुआ है दोस्तों कि भारती जनता पार्टी को एक खत जारी करना पड़ा है जिसमें उन्होंने कंगना रनावत को नसीहत दी है कि आगे से आप ऐसे बयान ना दें जिसको लेकर आपको अधिकरित ना किया गया हो भारती जनता पार्टी इस अनसाइंड खत में बयान में ये भी कहती है कि हम कंगना रनावत के बयान से इतिफाख नहीं रखते सबसे पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ ये जो खत भारती जनता पार्टी ने जारी किया है इसमें जेपी नड़ा के दस्खत क्यों नहीं है भाई कंगना रनावत हमारे किसानों का अपमान कर रही है जाहिर सी बात है पार्टी के किसी बड़े नेता को दस्खत करके बयान जारी करना चाहिए था मगर आप ये कोरा सा बयान जारी कर देते हैं में किसी का दस्कत नहीं है भारती जनता पार्टी ऐसा क्यूं कर रही मैं आपको बताता हूँ क्यूंकि हर्याणा में चुनाव होने वाले हैं तमाम प्रीपोल सर्वेस बता रहे हैं कि भाज़पा की हालत पतली है कॉंग्रिस सिर्फ एक सूरत में चुनाव हार सकती है वो है पार्टी के अंदर जो सिर्फ उटबबल चलती है पार्टी के अंदर हर कोई यक्ती जो मुख्यमंत्री बनना चाहता है सिर्फ ये एक वज़ा हो सकती है कॉंग्रिस की हारने की वरना ये माना जा रहा है कि हर्याना में कॉंग्रिस वापसी कर रही और ऐसे दोर में कंगना रनावत का ये बयान सामने उभर कर आता है प्रधान मंत्री मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आप कंगना को दिल से माफ कर पाएंगे और मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि किस तरह से प्रग्या ठाकुर ने जो की भोपाल की सांसद हुआ करती थी 2019 के लोक सभाच चुनावों से पहले उन्होंने गांधी और गोडसे के बारे में आपती चनक बयान दिया था प्रधान मंत्री नरेंद्र बोनी ने तब इंटर्वियू दे कर कहा था कि मैं उन्हें दिल से माफ नहीं कर पाऊंगा हाला कि मैं नहीं जानता हूँ कि प्रधान मंत्री ने कैसे उन्हें दिल से माफ नहीं किया क्योंकि ना सिर्फ वो चुनाव लड़ी उसके बाद अगले 5 साल जब तक वो सांसद रही वो विवादास्पत बयान देती रही अनरगल बयान करती रही प्रदान मंत्री ने कभी उनको नसीहत नहीं दी संसद के अंदर उन्हें कई समतियों का सदस्थ भी बनाया गया इनामित भी किया गया मैं नहीं भूलाओ निउस 24 को दियेगा इंटर्व्यू में प्रदान मंत्री ने क्या कहा था और मैं कुछ देर बाद में आपको बताऊंगा क्यों मैं क्यों कह रहा हूँ कि क्या वो कंगना को माफ कर पाएंगे या नहीं सुनिए प्रदान मंत्री ने निउस 24 को दिये गए इंटर्व्यू में क्या कहा था गांदी जी या गोडशे के समने में जो भी बाते कही है इस प्रकार के जो भी बयान दिये गए ये भाहिंकर खराब है प्रदान मंत्री एक लंबी चोड़ी फेहरिस्थ है आपकी पार्टी में कंगना रनावत का आपती जनक बयान प्रग्याठ हाकुर आपती जनक बयान नुपुर शर्मा हजरत मुहम्मद सहाब के बारे में आपती जनक बयान उस पर आपने कारवाई की थी मर क्यों की थी वो भी मैं आपको बताऊंगा आप कितनों को माफ नहीं करेंगे लंबी चोड़ी फेरिस्त है लाइन लगी हुए नेताओं की जिसका जिक्र मैं आगे जाकर करने वाला हूँ मैं एक बार फिर अपने दर्शकों को कंगना रनावत का बयान सुनाना चाहता हूँ उन्होंने एक इंटर्वीू में बांगलादेश की याद दिलाई और फिर उन्होंने बताया कि किस तरह से किसान अंदोलन में लाशे गर रहे थी बलातकार हो रहे थी सुनी उन्होंने क्या कहा था और जब वो किसानों के हितकारी बिल जो वापस लिये गए थे, तो पुरा देश जो है वो चौक गया था, और वो किसान आज भी वहाँ बैठे हो, उन्होंने कभी सोचा ही नहीं यह बिल वापस होगा, वो बड़ी लंबी प्लैनिंग थी, जैसे बैंगलादेश में हुई है, तो इस तरह के शर्यंत्र, और आपको कह लगता है किसानों, चाइना, अमेरिका, इस तरह की जो विदेशी शक्तियां हैं, वो यहां काम कर रही है, और यह फिल्मी लोग है, इनको लगता है कि इनकी दुकान चलती रहेगी अगर देश चाहे जाए भाड में, ऐसा नहीं होता है, देश अगर भाड में जाएगा, तो आप भी साथ में भाड में जाएंगे, यह बात जो है, इनको रोज रिमाइंड करानी चाहिए, पर खेया जितने इनकी बुद्धी है, उतने इनकी करतूते भी हैं, जब कंगनार अनावत के बारे में भारती जनता पार्टी यह बयान जारी कर तो मैं याद दिलाना चाहूँगा, जब किसान आंदोलन हो रहा था, तब पूरा गोदी मीडिया पहले दिल से किसान सिंग्हू और टीकरी बॉर्डर पहुँचा भी नहीं था, तो यह कहने लगी थी, कि इस आंदोलन के पीछे खालिस्तानियों का हात है, किसान पहुँच जो नेता किसानों से संबाद कर रहे थे, मसलन प्यूश गोयल, रवी शंकर प्रसाद, वो लगातार कह रहे थे किसान दोलन के पीछे अर्बन नकसल है, क्या भारती जनता पार्टी आज इन नेताओं को डांट लगाएगी, इनके बारे में भी बयान जारी करेगी, जैसा कि उन्होंने कंगना रनावत के बारे में बयान जारी किया है, कंगना को आपने मंडी से टिकट दिया है और उनका एक लंबा चौड़ा इतिहास है, ये मत भूलिये, कि उन्होंने किसान आंदोलन के दौरान क्या-क्या बयान नहीं दिये थे, उन्होंने ऑपरेशन ब्लु भारतिय जन्ता पार्टी ने कंगना को मंडी से टिकिट दिया, इनका पूरा इतहा से अनरगल बयान देने की प्रधान मंतरी, ऐसे में क्या आप कंगना को दिल से माफ कर पाएंगे, और सबसे बड़ी बात प्रधान मंतरी आपको अपने इस अपरपकु सांसद, इस इम मेच् किस तरह से एक एरपोर्ट में कुलविंदर नाम की इस पालर मिलिटरी फॉसस की जवान ने एक थपड मारा था कंगना रणावत को मैं सोशल मीडिया में कंगना के खिलाफ कई ऐसे भड़काव बयान देख रहा हूं कंगना अपनी सुरक्षा के लिए दिक्कत पैदा कर रही ह हैं प्रधान मंत्री बुलाईए इस immature सांसद को कहिए कि अगर आप इस तरह के बयाना देती रहेंगी तो अपनी सुरक्षा के लिए दिक्कत पैदा करेंगी कंगना करना क्या चाहती हैं मैं समझ सकता हूं ये मंडी की बदनसीबी है ये इस देश की बदनसीबी है कि इतनी immature इस तरह के भड़काव बयाना देने वाली एक आक्ट्रिस इस देश की सांसद बनी है मगर सबसे बड़े बात आप ये जो भड़काव बयाना देती हैं जो अपमान करती हैं चाहे किसानों का हो चाहे माइनॉरिटीज का हो आप अपनी सुरक्षा के लिए दिक्कतें पैदा कर रही हैं प्रधान मंत्री बुलाईए और मुझे लगता है कि आपको सार्वजनिक तोर पर एक बयान देना चाहिए इस बयान के दो मकसद होंगे सबसे पहली बात कंगना को नसीहत कि आगे से इस तरह के बयाना ना दे और दूसरी बात आपको यह अपील करनी पड़ेगी कि कंगना के खिलाव भी भड़काओ बयानात ना दिये जाएं मेरा ये मानना है दोस्तों कि हिंसा किसी भी सूरत में समाधान नहीं हो सकता चाहे कोई जैसा भी बयान दे कोई कैसा भी बयान दे समाधान सिर्फ कानून के अंतरगत है अगर कंगना कुछ भड़काओ बाते कर र इसलिए कंगना जी यहां जूर डालिए, मैं नहीं जानता हूँ कि आप इसका कितना इस्तमाल करती हैं, खासकर वो महिला जो लगातार भड़काओ बयानात देती हैं, आप इस तरह के बयानात देकर अपने लिए मुश्किल पैदा कर रही हैं, अपनी सुरक्षा पर आप दिक छेड़ रखा है, उनका एक एक नेता और हर नेता को ये लगता है कि मुझे अपना वजूद बनाए रखने के लिए विवादास्पद, जहरीले, माइनौरिटीज के खिलाफ बयान देने चाहिएं, और ये बयान संसद के अंदर होते हैं, आपके स्क्रीन्स पर ये है टी र लगातार दे रहा था, माहराश यो की देश की व्यावसा एक नब्स है, वहाँ पर ये व्यक्ती जहर उगल रहा था, लगातार उगल रहा था, प्रधान मंत्री क्या आपने टी राजा सिंग को दिल से माफ किया, बताइए, ये सवाल पूछा जाएगा प्रधान मंत्री बावजूद इसके आप चुनाव हार गए, यानि की भड़काव बयान देने का कोई फाइदा भाजपा को नहीं हुआ, जबकि आपका मुकाबला एक ऐसी उद्धव सेना के साथ था, जो दो फाड़ हो चुकी थी, जिसके चुनावी चिन को लेकर जंता में असमंजस था, आपका मुकाबला के ऐसी नसीपी के साथ था, जो दो फाड़ हो चुकी थी, आपका मुकाबला के ऐसी कॉंग्रेस के साथ था, जो कमजोर थी, बावजूद इसके गटबंधन को, MVA को महराश में आपसे ज़्यादा सीटे मिली, मतलब क्या है? आपने भड़काओ बयान दिये, खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में भरामक बयान दिये, सामप्रदाइक बयान दिये, ये तक कहा कि मुसलमान घुसपैटी हैं, ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले हैं, फिर भी जनता आपको बहुमत से 32 सीटें दूर रखा, सबसे बड़ी बाद, उत्तर प्रदेश, जहां पर आपने राम के नाम पर राजनीती की, उसने भी अखिलेश के गटपंधन को 43 सीटे दी, मतलब साफ है मोदी जी, ये भड़काओ बयान आप काम नहीं आएंगे, क्या आप नसियत देंगे गिरिराज सिंग को, जिन्हों ने ये तक कह दिया कि विभाजन के दौरान एक बहुत बड़ी गलती हो गई, सभी मुसल्मानों को पाकिस्तान में भेज देना चाहिए था, आपके ये सांसद हुआ करते थे रमेश बधुड़ी आपको याद है, संसद के अंदर इन मन नहीं था सुनाने का, मगर प्रधान मंत्री, सुनिये बयान को और बताइए कि क्या आप रमेश बिधुड़ी को दिल से माफ कर पाएंगे, सुनिये अगर जाता है, तो देश के बता हुआ जाता है विद raging जी, अधीर रांजन जी अभी रोजम भाग है, सिर रांजन जी, अभी रूजर माँप पढ रहे थे, यह झी आपको यह जीजिदय। इस जीदार के नश मरत सकते एकर compartशनी कि के सलइए बदाएंगे, सुनिये रूज़। विदेशी जमीन में जाकर पोलिड में जाकर आप कहते हैं कि हमारा विश्वास सबका साथ सबका विकास वसुदेव कुटमकम में हैं अगर बंगाल के अंदर आपका जो मुख्यमंत्री का चेहरा है सुवेंदू अधिकारी वो ये कहते हैं कि मेरा सबका साथ सबका विकास में विश्वास नहीं है। वो किसी और को नहीं आपको अपमानित कर रहा है क्योंकि आप ये दावा करते हैं। हाला कि मुझे भी नहीं लगता कि आप दिल से सबका साथ सबका विकास में विश्वास करते हैं। वो हमने लोकसभा में देख लिया था कि आपने किस तरह के बयानात दिये थे। सुवेंदु अधिकारी जो ये बात यहां कह रहे हैं, जो मैं सुनाने वाला हूं, क्या आप सुवेंदु अधिकारी को दिल से माफ कर पाएंगे मोदी जी? सुनी उन्होंने क्या का था। आम रचीत बो, हिंदु माचाबो, स्वांगविधान माचाबो, आर बोलबो, आम यह बोले छी, आम यह बोले छी राष्टवादी मुसलिम, आपनाराव बोले छेन सबका साथ, सबका विकास, आर बोलबो नां। बोलबो, जो हमारी साथ, हम उनका साथ, सबका साथ, सबका विकास, बंद करो, नो नीट संका लगो मुर्चा, बलो तकोन, जाई सिराम, जाई सिराम, जाई सिराम, क्यों भारती जनता पार्टी के नेता इस तरह की बयानात देते हैं, आखिर क्या वज़ाए कि 2014 के बाद, 300 सीटे हासिल करने के बाद, एक नहीं लगातार दो चुनावों में, फिर भी आखिर भारती जनता पार्टी को क्यों जरूरत पड़ती है भढ़काउ बयान देने की, और न सिर भढ़काउ बयान देने की, अपने विपक्ष के खिलाब भढ़काउ बयान देने की, उसे बदनाम करने की, देखिए, एक तो आप पहले से भढ़काउ बयान दे रहे हैं, यानि कि समाज को बाटने का काम कर रहे हैं, और आप जानती ही कि देश जब भी धर्म के आधार पर बटाए इसका सीधा फाइदा भाजपा को होता है एक तरफ आप ये बयानात देते हैं और फिर अपने विपक्ष के बारे में आप जूटे बयानात देते हैं लगातार देते हैं उन्हें आंटी हिंदू बताते हैं देश विरूधी बताते हैं और फिर बहन कंगना जैसी जो महान नेता आपके पार्टी के अंदर है मैं आज प्रधान मंत्री से पूछना चाहता हूँ क्या आप कंगना रनावत को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखलाएंगे या आपके लिए चुनौती है Otherwise भारतिय जंता पार्टी का ये जो बयान है ये सिर्फ बयान है इसके लावा कुछ में इसमें तो किसी का दस्खत भी नहीं है Nobody is even owning आप this letter अरे कम से कम ये जो खत है उसे अपना तो मानो आप वो भी करने को तयार नहीं है मैं समझना चाहता हूँ क्यों क्या वज़ा है क्या वज़ा है कि आप इस खत को अपना मानने को तयार नहीं है ये सवाल है ये किये जाएंगे क्यों भारती जनता पार्टी इस बात को नहीं समझ रहे है कि देश को इस सामप्रिदाइक जहर से बाहर निकालना है ताकि देश तरक्की कर सके ताकि देश के अंदर बहतर माहूल हो ताकि विदेशी कंपनिया आके इस देश में इन्वेस्ट करें ताकि लोगों को नौकरिया मिलें जब राहुल, तेजस्वी और अखिलेश जाती जनगणना की बात करते हैं तो आप ये कहते हैं कि जाती के आधार पर बांटा जा रहा है ये नेता सिर्व इतना कह रहे हैं कि जिसका जितना प्रतिशत सत्ता में उनकी उतनी भागेदारी क्या ये जाती के नाम पर बाटने की बात हो गई यानि कि अगर किसी को उसका आधिकार उसका हक दिलाओ तो वो देश को बांट रहा है मगर आप और आपके नेता जो लगातार किसानों को गाली देते हैं माइनॉरिटीज को गाली देते हैं और रुकते नहीं हैं सबका साथ सबका विकास की तिलांजिली दे रहे हैं उसके बारे में आप कुछ नहीं कहते हैं मैं समझना चाहता हूँ BGP से किस नैतिक अधिकार से आप ये कहते हैं कि विपक्ष जो है वो जाती के नाम पर बांट रहा है आप जो धर्म के नाम पर देश को बरबाद करने में लगे हुए ये बहुत जरूरी हो जाता है कि आज की दौर में हम जिस समवेदन शील दौर में रह रहे हैं देश की जनतास को इस जहर से बाहर निकालना होगा और अगर हम जहर से बाहर नहीं निकालेंगे देश बत से बत्तर होता जाएगा हमारी किताबों में ऐसे पाठ पढ़ाए जाएगे ताकि हमारे जो बच्चे हैं वो धर्म निर्पेक्ष जिम्मिदार नागरिक बन सकें प्राइम टाइम में जो बार बार जहर का प्रचार प्रसार होता है उस पर लगाम लगाईए जो सत्ता से सवाल करने वाले पत्रकार होने है उन पर इंकम टाक्स के रेड मारके एडी के रेड मारके आंटी टेरर सेल को उनके घर भेज कर या फिर ब्रॉड कास्ट बिल लाकर सुधरिये देश ऐसे नहीं चलेगा देश अब धीरे धीरे समझने लगा है कि इस नफरत से ना उनका फाइदा है ना उनके बच्चों का फाइदा है हिंदू खत्रे में नहीं है अगर 2014 से पहले हिंदू खत्रे में नहीं था तो 2014 के बाद जब हिंदू उरिदाय समराट देश के प्रधान मंत्री हैं और मुख्य मंत्री आद इतना दूसरी बार उत्तर पदेश के मुख्य मंत्री बने हैं जोकि एक मंदिर के, एक मठ के महराज हुआ करते थे। तो ऐसे में ना उत्तर्पदेश में, ना पूरे भारत में Hindu खत्रे में है। नहीं है खत्रे में वो। खत्रे में सिर्फ भारतिय जन्ता पाटी की वो राजनीती है, जिसमें ओ धर्म के दाम पर लोगों को बाटना चाहती है जहरीले बयान देना चाहती है अपना औचित, अपना वजूद, अपना रेलवन्स बनाएं रखने के लिए बात सही है या नहीं है सवाल पूछा जाएगा, जवाब मांगा जाएगा हविजार शेर्मा को दीजिये अजाज़त, नमस्कार